हेलो दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका my study Dost YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Golden Rules का पार्ट नंबर 16। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने डिस्कस कर लिए थे रूल नंबर 1 से लेके 86 तक। आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे रूल नंबर 87 से। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। और भाइयों, कल के कॉमन एरर की वीडियो में एक आपका कॉमन एरर छूट गया था, मैं आज उसको बता देता हूँ। देखिए, कल एक क्वेश्चन था मैनी आ मैन, तो ये आपका गलत था। इसमें सही क्या करना था, हमें एम ए एन करना था, क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट में बताया था जब भी मैनी के साथ ए या ए एन दे तो हम उसके साथ सिंगुलर काउंटेबल नाउन का यूज़ करते हैं, प्लूरल काउंटेबल नाउन का यूज़ नहीं करते। अगर यहाँ ए नहीं होता तो हम एम ई एन ही रहने देते, यानी प्लूरल रहने देते। बट अकॉर्डिंग टू कॉन्सेप्ट जब भी आपको मैनी के साथ ए या ए एन लगा के दे तो हम सिंगुलर काउंटेबल नाउन का यूज़ करते हैं, प्लूरल काउंटेबल नाउन का यूज़ नहीं करते। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। कल ये कॉमन एरर मेरे से छूट गया था, इसलिए मैंने आज आपको बता दिया। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। रूल नंबर 87 क्या है? सेल्डम इफ एवर होता है। आप हमेशा याद रखना, सेल्डम इफ एवर होता है, सेल्डम और नेवर होता है, लिटिल और नथिंग होता है, लिटिल इफ एनीथिंग होता है। आप इन चारों को याद कर लीजिए, काफ़ी बार एग्जाम में आपसे फिलअप के रूप में ये वाले क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप हमेशा याद रखना, सेल्डम इफ एवर होता है, सेल्डम और नेवर होता है, लिटिल और नथिंग होता है, लिटिल इफ एनीथिंग होता है। तो आप हमेशा याद रखना। डिस्कस करें आगे। देखिए, सेल्डम और एवर गलत होगा, क्या होगा? सेल्डम इफ एवर होगा। लिटिल और एनीथिंग गलत होगा, क्या होगा? लिटिल इफ एनीथिंग होगा। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। आप हमेशा याद रखना, सेल्डम इफ एवर होता है, सेल्डम और नेवर होता है, लिटिल और नथिंग होता है, लिटिल इफ एनीथिंग होता है। तो I hope आप याद कर लिए होंगे इन सारे कॉन्सेप्ट को। डिस्कस करें एक एग्जाम्पल ताकि आपको आसानी हो समझने में। देखिए, sel-, he seldom if never goes to see movies, ये गलत होगा क्योंकि मैंने आपको अभी बताया सेल्डम और नेवर होता है और सेल्डम इफ एवर होता है। या फिर तो आप इसको सेल्डम इफ एवर कर लीजिए या फिर आप सेल्डम और नेवर कर लीजिए, आपकी मर्जी है, कैसे भी कर लीजिए। तो डिस्कस करें नेक्स्ट रूल। रूल नंबर 88 क्या है? Verbs of sensation, taste, smell, feel, appear, seem, sound, look, ये कुछ ऐसी वर्ब है, इनके साथ हम कभी भी, यानी इनके बाद हम कभी भी एडवर्ब का यूज़ नहीं करते। किसका यूज़ करते हैं? एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं। आप हमेशा याद रखना, टेस्ट हो गया, स्मेल हो गया, फील हो गया, अपीयर हो गया, सीम हो गया, साउंड हो गया, लुक हो गया, इन वर्ब के बाद हम कभी भी एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें एग्जाम्पल ताकि आसानी हो समझने में।
I look honest, अब देखिए लुक क्या है, वर्ब ऑफ सेंसेशन है, तो हम इसके बाद एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। सेकंड है आई फेल्ट बैडली, तो मैंने अभी आपको बताया जब भी आपको वर्ब ऑफ सेंसेशन दे, ये फील की नेक्स्ट फॉर्म है, सेकंड और थर्ड फॉर्म, तो हम फेल्ट के बाद किसका यूज़ करेंगे, एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। यहाँ दे रखा है एडवर्ब एल वाई लगा के, तो ये गलत हो जाएगा, तो इसका राइट क्या होगा, आई फेल्ट बैड। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। जब भी आपको taste, smell, feel, appear, seem, sound, look ये वाली वर्ब दे तो हम इसके बाद कभी भी एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। किसका यूज़ करेंगे, एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें next rule, rule number 89, manly, masterly, slovenly, friendly, orderly, gentlemanly, sickly, weekly, monthly, इनके लास्ट में आ रहा है एल वाई। अब आप ये मत समझना जिनके बाद में एल वाई आता है वो एडवर्ब होते हैं, नहीं, ये एल वाई तो आ रहा है इनके लास्ट में, पर ये एडवर्ब नहीं है, क्या है ये, एडजेक्टिव है। तो आप हमेशा याद रखना ऐसा कुछ नहीं होता कि जिसके लास्ट में एल वाई हो वो आपके एडवर्ब होते हैं। हाँ, जिनके लास्ट में एल वाई होता है वो ज़्यादातर 90% केस में एडवर्ब भी होते हैं, बट 10% केस में वो आपके एडजेक्टिव होते हैं। वो मैंने यहाँ लिख दिए हैं कौन कौन से होते हैं। मैनली हो गया, मास्टरली हो गया, स्लो मैनली हो गया, फ्रेंडली हो गया, ऑर्डरली हो गया, जेंटलमैनली हो गया, सिकली हो गया, वीकली हो गया, मंथली हो गया। ये क्या है, सारे आपके एडजेक्टिव हैं, ये आपके एडवर्ब नहीं है। डिस्कस करें एग्जाम्पल, ही बिहेव्ड फ्रेंडली, ये आपका गलत सेंटेंस है, इसका राइट क्या होगा, he behaved in a friendly manner, ये इसका राइट है। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। मैनली हो गया, मास्टरली हो गया, स्लो मैनली हो गया, फ्रेंडली हो गया, ऑर्डरली हो गया, जेंटलमैनली हो गया, सिकली हो गया, वीकली हो गया, मंथली हो गया। इनके लास्ट में भले ही एल वाई आ रहा हो, पर ये आपके एडवर्ब नहीं है, एडजेक्टिव है। डिस्कस करें नेक्स्ट रूल, रूल नंबर 90, वाक्य में एडवर्ब के बाद हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करें और फिर सब्जेक्ट का। आइए एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं ताकि आपको आसानी हो समझने में। Seldom does he come to Delhi. अब सेल्डम क्या है, एडवर्ब है, डज क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, ही क्या है, सब्जेक्ट है। तो मैंने अभी आपको बताया सबसे पहले आएगा एडवर्ब, उसके बाद आएगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद क्या आएगा, सब्जेक्ट आएगा। यहीं वो दे रखा है सेल्डम यानी एडवर्ब, डज यानी हेल्पिंग वर्ब, ही यानी सब्जेक्ट। तो आप हमेशा याद रखना पहले आएगा एडवर्ब, फिर आएगा हेल्पिंग वर्ब, फिर आएगा लास्ट में सब्जेक्ट। एग्जाम में ज़्यादातर एग्जामिनर सब्जेक्ट पहले देते हैं, हेल्पिंग वर्ब बाद में देते हैं, जो कि क्या होता है, गलत होता है। आपको हमेशा याद रखना है पहले एडवर्ब, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर आएगा सब्जेक्ट। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। डिस्कस करें नेक्स्ट रूल, Rule number 91, as as और सो एज का प्रयोग तुलना करने के लिए किया जाता है। एज एज का प्रयोग पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वाक्यों में होता है और सो एज का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव वाक्यों में होता है। यानी जो एज एज का प्रयोग होगा वो आपका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वाक्यों में होगा और जो सो एज का प्रयोग है वो केवल और केवल नेगेटिव वाक्यों में होगा। तो आप हमेशा इतनी छोटी सी बात याद रखना कि एज एज का प्रयोग पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में होगा और सो एज का प्रयोग केवल और केवल नेगेटिव वाक्यों में होगा। डिस्कस करें आगे। एज एज और सो एज के साथ एडवर्ब और एडजेक्टिव के सिर्फ पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग होता है। आप हमेशा याद रखना एज एज और सो एज के बीच में हमेशा हम पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे। तो आप हमेशा याद रखना एज एज और सो एज के बीच में हम हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें एक example, she is as intelligent as you. तो देखिए यहाँ दे रखा है पॉजिटिव डिग्री और इसके अगल बगल में किसका यूज़ हो रहा है, एज एज का प्रयोग हो रहा है। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। मैं एक बार आपका रिकैप करा देता हूँ। एज एज का प्रयोग हम पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए कर सकते हैं और सो एज का प्रयोग हम केवल और केवल नेगेटिव वाक्यों के लिए करेंगे। सेकंड क्या था, एज एज के बीच में हम हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें रूल नंबर 92। बी हो गया, बिकम हो गया, टर्न हो गया, गेट हो गया, ग्रो हो गया, मेक हो गया, प्रूव हो गया, इनके बाद और कीप हो गया। इनके बाद हम हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। कई बार इस वाले पैटर्न पे आपके क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख सकते हो कि इनके बाद हम हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। तो आप इनको अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए कौन-कौन से होते हैं। बी हो गया, बिकम हो गया, टर्न हो गया, गेट हो गया, ग्रो हो गया, कीप हो गया, मेक हो गया, प्रूव हो गया। इनके बाद हम कभी भी एडवर्ब का नहीं एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें एक एग्जाम्पल, ही गॉट एंग्री। तो मैंने अभी आपको बताया गेट की क्या है, सेकंड फॉर्म है गॉट, तो हम इसके बाद किसका यूज़ करेंगे, एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, जो कि एंग्री बिल्कुल सही दे रखा है। तो आप हमेशा याद रखना बी हो गया, बिकम हो गया, टर्न हो गया, गेट हो गया, ग्रो हो गया, कीप हो गया, मेक हो गया, प्रूव हो गया। इनके बाद हम हमेशा एडवर्ब का नहीं एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे। डिस्कस करें आगे। रूल नंबर 93, ये कुछ ऐसी वर्ब है, name, elect, think, consider, call, appoint, make, choose. इनके बाद हम कभी भी एडवर्ब एज का यूज़ नहीं करेंगे, यानी इनके बाद कभी भी एज का हम यूज़ नहीं करेंगे। इससे पहले वाले वीडियोस में मैंने आपको बताया था मेंशन हो गया, डिस्क्राइब हो गया, ट्रीट हो गया, रिगार्ड हो गया, इनके बाद हम एज का यूज़ करते हैं। बट कुछ ऐसी वर्ब होती हैं name, elect, think, consider, call, appoint, make, choose, इनके बाद हम कभी भी एज का यूज़ नहीं करते।
आइए डिस्कस करें एक एग्जाम्पल ताकि आपको और आसानी हो समझने में। She is considered as the best student of my class. तो मैंने अभी आपको बताया कि कंसीडर के साथ हम कभी भी एज का यूज़ नहीं करेंगे। तो I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। Name, elect, think, consider, call, appoint, make, choose, इनके बाद हम कभी भी एज का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलो भाइयों एक बार रिकैप कर लेते हैं सारे रूल्स को वन बाई वन, फिर उसके बाद हम एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। देखिए रूल नंबर 87 क्या था? सेल्डम इफ एवर होता है, सेल्डम और नेवर होता है, लिटिल और नथिंग होता है, लिटिल इफ एनीथिंग होता है। नेक्स्ट रूल क्या था? Rule number 88, verb of sensation, taste, smell, feel, appear, seem, sound, look. In verb के बाद हम हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट रूल क्या था? मैनली हो गया, मास्टरली हो गया, स्लो मैनली हो गया, फ्रेंडली हो गया, ऑर्डरली हो गया, जेंटलमैनली हो गया, सिकली हो गया, वीकली हो गया, मंथली हो गया। इनके बाद हम हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट रूल क्या था? रूल नंबर 90, वाक्य में एडवर्ब के बाद हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करें और उसके बाद सब्जेक्ट का प्रयोग करें। आप हमेशा याद रखना, पहले आएगा एडवर्ब, उसके बाद आएगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट। एग्जाम में एग्जामिनर पहले सब्जेक्ट देंगे, बाद में हेल्पिंग वर्ब देंगे, जो कि गलत है। आपको हमेशा याद रखना है एडवर्ब, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट। डिस्कस करें रूल नंबर 91। देखिए एज एज पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए, सो एज केवल और केवल नेगेटिव के लिए, और इनके बीच में हम हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करेंगे, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे। रूल नंबर 92, बी हो गया, बिकम हो गया, टर्न हो गया, गेट हो गया, ग्रो हो गया, कीप हो गया, मेक प्रूव हो गया। इनके बाद हम हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ नहीं करेंगे। Next rule, name, elect, think, consider, call, appoint, make, choose, इनके बाद हम हमेशा एज का यूज़ नहीं करेंगे। आप हमेशा याद रखना, इनके बाद हम कभी भी एज का यूज़ नहीं करेंगे। डिस्कस करें exercise. Question number first, she does her work good as she could do, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। वीडियो पॉज कर लीजिए और आराम से सोचिए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर बी में एरर है, हम यहाँ गुड़ का यूज़ नहीं करेंगे। किसका यूज़ करेंगे?
वेल का यूज़ करेंगे, क्योंकि गुड क्या है, एडजेक्टिव है, और वेल क्या है, एडवर्ब है। तो हम यहाँ गुड का यूज़ नहीं करेंगे, किसका यूज़ करेंगे, वेल का यूज़ करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि मैंने आपको कुछ वर्ब बताई थी, उनके बाद हम एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं, बट उसमें से वर्ब कोई वो वाली वर्ब नहीं है जो मैंने आपको बताई थी, सेंसेशन ऑफ वर्ब नहीं है। तो हम वर्ब के बाद किसका यूज़ करेंगे, एडवर्ब का यूज़ करेंगे। तो आई होप आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, the state of government appointed him as officer in charge, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए इसका राइट आंसर क्या होगा। वीडियो पॉज कर लीजिए, और काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये तो। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर बी में एरर है, मैंने अभी आपको बताया अपॉइंट के साथ हम कभी भी एज का यूज़ नहीं करेंगे। डिस्कस करें next question, question number third, he seldom और ever go out these days because it is too hot nowadays, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए इसका राइट आंसर क्या होगा। वीडियो पॉज कर लीजिए। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर ए में एरर है, चाहे तो आप इसको ऐसे कर लीजिए सेल्डम इफ़ एवर, या फिर आप इसको ऐसे भी कर सकते हो सेल्डम और नेवर। ऑप्शन नंबर ए में ही एरर होगा, चाहे आप ऊपर वाला कर लीजिए या नीचे वाला कर लीजिए। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो we seldom if ever go out these days because it is too hot nowadays. तो आई होप आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। डिस्कस करें question number third, fourth sorry, he ran as faster as he could, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये भी, तो ये मैं आशा करता हूँ कि सभी भाई लोग इसका राइट आंसर देंगे। तो बात करें इसके राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर बी में एरर है। हम यहाँ फास्टर का यूज़ नहीं करेंगे, फास्ट का यूज़ करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था एज एस के बीच में हम हमेशा पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हैं, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करते। तो इसका राइट क्या होगा, he ran as fast as he could. तो आई होप आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। डिस्कस करें question number five, a soldier is taught never to fight cowardly, no error. Video pause करिए, आंसर सोचिए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। वीडियो पॉज कर लीजिए।
तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर लगा लिया होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो ऑप्शन नंबर सी में एरर है, हम यहाँ कावर्डली का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि कावर्डली क्या है, एडजेक्टिव है। हम एडवर्ब का यूज़ करेंगे और एडवर्ब क्या होगा, इन आ कावर्डली मैनर। क्या होगा, इन आ कावर्डली मैनर। तो इसका राइट क्या होगा, a soldier is taught never to fight in a cowardly manner. तो आई होप आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। तो भाइयों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय।